Hello everyone, welcome to Vedemy. स्वागत है आपका एक बार फिर से Vedemy के इस यूट्यूब चैनल पे। आज के सेशन में मैं कुछ ही एक्साइटिंग अपॉर्चुनिटीज के बारे में बात करूंगा, खासकर उन स्टूडेंट्स के लिए जो डायरेक्टली इंडस्ट्री में जॉब करना चाहते हैं, डायरेक्टली इंडस्ट्री स्विच करना चाहते हैं फ्रॉम एकेडमिक, उनको पीएचडी नहीं करनी, तो उनके लिए बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है from DBT department of biotechnology and RCB के through biotech industrial training programme. क्या? Biotech industrial training programme, short form में इसको बोलते हैं BITP 2023-24 अंडर स्किल विज्ञान। सो, इस प्रोग्राम के बारे में पहले मैं एक छोटी समरी बताता हूँ। ये एक ट्रेनिंग प्रोग्राम होता है जो डीबीटी एंड आरसीबी हर ईयर कंडक्ट कराते हैं, जिसमें आप एक रिटर्न एग्जामिनेशन होता है। रिटर्न एग्जामिनेशन क्वालिफाई करने के बाद आपको किसी जो कंपनी आपने जो अलॉट की जाती है उसमें जाके आप छह मंथ्स के लिए ट्रेनिंग करते हैं। ट्रेनिंग के वक्त आपको एक Stipend भी दी जाती है। सिक्स मंथ की ट्रेनिंग के बाद आपको एक सर्टिफिकेट दिया जाता है। तो सर्टिफिकेट का यह फायदा होता है कि आपसे आपसे ऊपर से एक फ्रेशर का टैग हटता है और डायरेक्ट कंपनीज में रिक्रूटमेंट के लिए प्रोसेस जो ईजी हो जाता है। आज जैसा कि आपको पता ही होगा कि अगर फॉर एग्जांपल अगर आप डायरेक्टली MSc, M.Tech या B.Tech के बाद डायरेक्टली कंपनीज में अप्लाई करते हैं तो वहां पे रिजेक्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं, क्योंकि आप ऐसा फ्रेशर होते हैं। अगर कहीं फ्रेशर के जॉब मिल भी जाती है तो सैलरी काफी हाई नहीं होती, ज्यादा से ज्यादा टेन टेन ट्वेल्व थाउजेंड। तो फ्रेशर का टैग हटाने के लिए, आपकी मतलब एक्सपीरियंस को बढ़ाने के लिए, स्किल्स को बढ़ाने के लिए एक ये बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। चलिए बात करते हैं इसके और डिटेल्स के बारे में। तो जैसा कि मैं बताया, इसका नाम है biotech industrial training programme BITP 2023-4 under skill Vigyan. ये प्रोग्राम जो है डीबीटी एंड आरसीबी दोनों ये लोग मिलके कराते हैं। बात करते हैं इसके और डिटेल्स के बारे में, क्या एलिजिबिलिटी है। तो एलिजिबिलिटी है B bachelor of engineering, BTech, MSc, MTech, MBA in biotechnology या बायोइन्फॉर्मेटिक्स, बायोटेक्नोलॉजी या बायोइन्फॉर्मेटिक्स से रिलेटेड जितनी भी अलाइड फील्ड्स है, इसमें biochemistry, माइक्रोबायोलॉजी भी इंक्लूडेड है, जूलॉजी और बॉटनी इंक्लूडेड नहीं है। तो आपने अगर B, BTech, MSc, M.Tech biotechnology या बायोइन्फॉर्मेटिक्स में कर रखा है और साथ ही साथ मिनिमम फिफ्टी परसेंट होना चाहिए और ईयर ऑफ पासिंग टू थाउजेंड, ये तीन ईयर। तो ध्यान रखिएगा, सिर्फ 2020 के बाद जो बच्चे पास आउट हुए हैं, लाइक जिन्होंने अपना ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन क्वालिफाई किया है 2020 के बाद, वही इसके लिए एलिजिबल है। साथ ही साथ 50% मार्क्स होना चाहिए। तो क्या एलिजिबिलिटी इसकी? एलिजिबिलिटी है BTech, MSc, MTech in bioinformatics और बायोटेक्नोलॉजी विद 50% मार्क्स और 2020 के बाद पास होने चाहिए। मोड ऑफ सिलेक्शन, तो सिलेक्शन एक कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के थ्रू होगा जो multiple centres across India conduct कराया जाएगा, उसके थ्रू इसका सिलेक्शन होगा।
कैसे उसको अप्लाई करना है, तो अप्लाई करने के लिए लिंक है, लिंक जो है कल से एक्टिवेट हो जाएगा, 5 दिसंबर से लिंक एक्टिवेट हो जाएगा, आप जाके इसको फिल कर सकते हैं। तो क्या एलिजिबिलिटी है? एलिजिबिलिटी है MSc, M.Tech, B.Tech in biotechnology और बायोइन्फॉर्मेटिक्स, साथ ही साथ 50% मार्क्स और 2020 के बाद पास आउट होना चाहिए। मोड से इसका सिलेक्शन जो है कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के थ्रू होगा और एप्लीकेशन फॉर्म इस लिंक के थ्रू, अ, फिल कर सकते हैं। अब बात करते हैं Stipend. तो Stipend जो है आपको डीबीटी 10,000 देगा और साथ ही साथ जो कंपनी होगी वो आपको एक एक्स्ट्रा 9,000 का Stipend देगी। तो जैसे क्या मैंने बताया, जो डीबीटी होगा, जब अगर आप ट्रेनिंग प्रोग्राम में सेलेक्ट होते हैं और किसी कंपनी में अलॉट हो जाते हैं ट्रेनिंग प्रोग्राम के लिए, तो उसके बाद डीबीटी आपको 10,000 देगा, प्लस कंपनी जिसमें भी आप, आप अलॉट होंगे वो आपको एक्स्ट्रा 9,000 देगा। तो टोटल आपके पास 19,000 का Stipend होगा फॉर 6 मंथ्स। तो क्या डीबीटी आपको 10,000 देगा, साथ ही साथ कंपनी भी 9,000, अ, अलॉट करेगी, इसके बाद टोटल 19,000 आपकी Stipend होगी। जैसे आप प्रोग्राम कंप्लीट करेंगे उसके पास बाद आपको एक गवर्नमेंट की तरफ से एक सील का सर्टिफिकेट भी मिलेगा। अब बात करते हैं इस, अ, डेट्स के बारे में। सो, इसका स्टार्ट, सो, अब बात कर लेते हैं डेट्स के बारे में। तो स्टार्टिंग डेट कल, कल से ये फॉर्म फिलिंग स्टार्ट होगा और लास्ट डेट है 31 दिसंबर। सो 5 से 31 दिसंबर तक फिल कर सकते हो। Period of training from March 2024 to September. तो ये आपकी ट्रेनिंग, अ, ट्रेनिंग प्रोग्राम का पीरियड रहेगा और किसी भी डिटेल्स के लिए आप इस पे ईमेल कर सकते हैं। और इसमें मैं एक आपके पास एक और एडवाइस देना चाहूंगा, ज-, जैसे ही फॉर्म फिलेंगे, फिल करेंगे तो आपके पास वो सिटीज का प्रेफरेंस मांगेगा, तो उसमें आप बैंगलोर और हैदराबाद जरूर दीजिएगा, क्योंकि ये, ये दोनों सिटीज biotech का हब है। यहाँ पे आपको अगर मौका मिलता है तो यहाँ आपके पास एक अच्छी कंपनियां होंगी, अ, ट्रेनिंग के लिए। और तीसरी सिटी आप कुछ भी दे, कोई भी न्यू दिल्ली, मुंबई दे सकते हैं, लेकिन ये दो सिटीज, साउथ की दो सिटीज आप जरूर फिल करिएगा, क्योंकि इसके यहाँ पे कंपनीज काफी, काफी है biotech की, तो आपके पास एक अच्छा चांस होगा ट्रेनिंग प्रोग्राम का। और इसमें अगर आप लाइक की अच्छा परफॉर्म करते हैं ट्रेनिंग प्रोग्राम के बाद, तो एक आपके पास एक चांस भी होगा कि कंपनी आपको परमानेंट कर ले। सो, मैं एक समरी बता देता हूं। Biotech industrial training programme एक ये ट्रेनिंग प्रोग्राम है फ्रॉम डीबीटी, उन स्टूडेंट्स के लिए जिन्होंने B.Tech, MSc, M.Tech कर रखा है बायो इंफॉर्मेटिक्स या बायोटेक्नोलॉजी में, जो 2020 के बाद पास आउट हुए हैं। इस एग्जाम को आप क्वालिफाई करके biotech कंपनीज में 6 मंथ्स की ट्रेनिंग कर सकते हैं। आपको इसमें अराउंड 19,000 का Stipend मिलेगा। ये फॉर्म कल से स्टार्ट हो चुका होगा और 31 दिसंबर तक फिल कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। और इसके बाद भी अगर आपके पास कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, हम उसे जरूर सॉल्व करेंगे। Thank you and bye bye.